दोस्तों टीवी पर ऐसी कई अभिनेत्रियां हैं जो अकसर सोशल मेडिया पर अपनी बोल तज़्वीरें और वीडियोज को लेकर ट्रोल हो जाती हैं लेकिन इस बार तो हदी हो गई दरसल इस बार एक ट्रॉलर ने टीवी अभिनेत्री को मर जाने का शाब दे दिया और वो अभिनेत्री कोई और नहीं बलकि टीवी का पॉपलर शो कुंडले भागिये में प्रीता का किरदान निभा रही अभिनेत्री शरदा आरिया हैं हाला कि शरदा आरिया कभी बीखनी पहननी को लेकर तो कभी बोल फोटो और वीडियो को लेकर ट्रॉलर का निशाना बन जाती हैं लेकिन ये पहली बार हुआ है कि किसी एक ट्रॉलर ने शरदा आरिया को मर जाने तक का शाब दे दिया हिम्मत तो देखो कि ट्रॉलर ने शरदा आरिया को किसी ट्यूट ये इंस्टेक्राम पर जबाब देनी की बज़ाए सीधा मैसेज ही करके आप शब बोल दिये ऐसे में शरदा आरिया को बहुती गुस्सा आया और वो भी जबाब देनी के लिए पीछे नहीं आटी फिलहाल आपको बता दे शरदा आरिया को जिस ट्रॉलर ने अब शब बोल दिये हैं वो एक फिमेल यूजर है जिसने शरदा आरिया को इंस्टेक्राम पर मैसेज किया जिसमें लिखा था तुम अमीर गरीबों को कोई एहमियत नहीं देते मैं उमीद करती हूँ कि तुम मर जाओ मैं मुसलिम हूँ और अल्ला मेरी प्राथना सुनता है ऐसा मैसेज बढ़का शरदा आरिया का गुस्सा साथ में आस्मन पर पहुंच गया उन्होंने तुमं न मैसेज को स्क्रेंट सौर्ट लेकर अपनी इस्टेगराम इस्टोरी पर शेयर किया शरदा ने उस फिमेल यूजर के अकाउन को तुनंती रिपोर्ट किया और इस्टेग्राम से रिक्वेश्ट की कि ऐसे लोगों के अकाउंट सस्पेंड कर दिये जाएं जो दूसरे लोगों को दमकाती है और बुरा भला कहती है शरदा ने लिखा और कब ऐसे लोगों के खिलाब कुछ किया जाएगा सिर्फ इसलिए कि उनके हरकतों के बारे में किसी को कुछ नहीं पता चलेगा इसलिए बिस तरह के असंबेंदन शील्स चीज़े आपको भेजने लगेंगे यह तो बस एक ही मैसीज है इंस्टेक्राम को ऐसे सभी लोगों के प्रोफाल को सस्पेंड कर देना चाहिए जो बीना बज़ है ऐसे नेगेटिविटी फैला रहे हैं और आपको भेज रहे हैं शरदा आरिया ने आगी लिखा सबसे बड़िया तरीका है कि इग्नौर किया जाए लेकिन अगर कोई इग्नौर ना कर पाए तो नगेटिविटी को इसलिए न फैलाएं क्योंकि आप फैला सकती हैं फिलहाल दोस्तों आपको बता दें शरदारिया टीवी की मश्चूर अभी नेतरी हैं जिन्होंने अपने अभीने करियर की शुरुआ मैं लक्ष्मी तेरे आगंसी की थी इसके बाद ये तुम्हारी पाकी एंड ड्रीम गल्ड जैसे शोका इससा बनी तो दोस्तों आपकी राए में शरदारिया के बारे में फिमेल यूजर ने आप सब बोल कर ठीक किया या गलत हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में जरूर पताएं धन्यवाद